जो इंडिया में twenty six of July को लॉन्च होने वाला है। 11 inch huge screen, 6 N M mid segment processor, slim in design, huge battery, fast charging and many more. दोस्तों आज मैं realme Pad X का अनबॉक्सिंग और First impression बताने वाला हूँ, जो इंडिया में पाँच दिन बाद ही लॉन्च होने वाला है, वो कंफर्म हो चुका है। मेरा नाम milan है और आप देख रहे हैं techiestreet. और जैसे कि आपको पता है लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले हमारी चैनल में देखने को मिलते हैं, तो ऐसे ही लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला वो देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए और हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले अनबॉक्सिंग से शुरू कर लेते हैं। तो ये है realme Pad X का बॉक्स। बॉक्स के ऊपर ही हाई रेज ऑडियो और डॉल्बी एटमॉस का ब्रांडिंग मिल जाता है। बॉक्स के लीड को ओपन कर लेते हैं तो सबसे पहले पैड एक्स ही देखने को मिल जाता है। इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं। और ये है यूजर मैनुअल और ये है सिम इजेक्टर टूल। इस बॉक्स में मैग्नेटिक स्टाइलस मिल जाती है जो पैड एक्स के साथ मैग्नेटिकली चार्ज। और दोस्तों अब वीडियो के आखिरी में इस स्टाइलस का एप्पल पेंसिल के साथ कंपेरिजन भी दिखाने वाला हूँ। और ये है 33 वेट का power adapter, max output 11 watt 3 ampere की मिल जाती है। और आखिरी में व्हाइट कलर में type C to A cable मिल जाता है। बस बॉक्स में यही सब कुछ मिलता है। पैड एक्स के प्लास्टिक को रिमूव कर लेते हैं और बात करते हैं डिस्प्ले की। फ्रंट देखें तो 11 इंच की IPS LCD full screen मिल जाती है। स्क्रीन में all four sides equal width की मिल जाएगी। Aspect ratio five to three का मिल जाता है और screen to body ratio 84.6% का मिल जाएगा। Resolution one two double zero by two thousand pixels का मिल जाएगा और डिस्प्ले में 16.7 मिलियन कलर का सपोर्ट मिल जाता है और डिस्प्ले में कलर और शार्पनेस भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। लेकिन डिस्प्ले में एक कमी है, हाई रिफ्रेश रेट नहीं मिलेगी, लेकिन कलर एनहेंसमेंट सपोर्ट भी मिल जाता है, यानी आप नॉन एचडीआर वीडियो देखते हैं तो भी कलर्स अच्छे मिल जाएंगे। साथ में blue light eye protection certification भी मिल जाता है और डीसी डिमिंग का फीचर भी मिल जाएगा। ऑल ओवर डिस्प्ले इस प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छी मिल जाती है। अब बात करते हैं realme Pad X के डिजाइन और बिल्ड की। पैड एक्स में फ्रेम प्लास्टिक की मिल जाती है लेकिन फ्रोस्टेड मिल जाती है। टॉप में वॉल्यूम रॉकर और मैग्नेटिक चार्जिंग मॉड्यूल मिल जाता है। बॉटम में एसडी कार्ड स्लॉट मिल जाता है, पावर बटन लेफ्ट साइड मिल जाएगा और राइट में टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। इस realme Pad X में 4 स्पीकर्स मिल जाते हैं जो हाई रेज ऑडियो और डॉल्बी एटमॉस सर्टिफिकेशन के साथ आते हैं, यानी ये बजट टैबलेट है लेकिन फीचर्स यहाँ पे हाई एंड टैबलेट का मिल जाते हैं। इस टैबलेट की थिकनेस करीब 7.1 mm की है और वेट करीब 499 ग्राम्स का ही है, which is much better than that of the metal in terms of weight. Tablet का बैक देखे तो फ्लैट मिल जाता है, बॉटम में realme की ब्रांडिंग मिल जाती है, टॉप लेफ्ट में सिंगल रियर कैमरा मिल जाता है जो बम्पी है। और इस पैड एक्स में तीन कलर्स मिल जाते हैं, ग्रे, ब्लू एंड ग्रीन। और ग्रीन कलर में लेफ्ट साइड रेसिंग फ्लैग की पैटर्न मिल जाएगी। Realme Pad X में परफॉर्मेंस की बात करें तो स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर मिल जाता है जो TSMC के 6 नैनोमीटर फैब्रिकेशन प्रोसेस पे बना है। मैक्स क्लॉक स्पीड 2.2 गीगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। आप यहाँ पे एन टू स्कोर भी देख सकते हैं, करीब 4 लैक्स के अराउंड मिल जाता है।
टैब में U F S two point two storage मिल जाएगा, यानी U F S three point one के कंपेयर में यहाँ पे रीड एंड राइट स्पीड थोड़ी स्लो मिलेगी, यानी इस टैबलेट में परफॉर्मेंस एंट्री लेवल मिल जाएगा। गेमिंग की बात करें तो टैबलेट में हाई रिफ्रेश रेट तो नहीं मिलती है, लेकिन high end gaming medium setting पे खेल सकते हैं, जैसे कि किंग ऑफ ग्लोरी में 60 एफ पी एस पे खेलने पे एवरेज फ्रेम रेट अच्छी मिल जाती है और पबजी 60 एफ पी एस पे खेलने पे एवरेज फ्रेम रेट 40 एफ पी एस तक मिल जाती है। Realme Pad X में बैटरी की बात करें तो 8340 एम एच की बैटरी मिल जाती है। बैटरी को चार्ज करने के लिए 33 वेट का चार्जर मिल जाता है। वैसे इस टैबलेट में प्रोसेसर भी पावर एफिशिएंट मिल जाता है और स्टैंड बाई टाइम यहाँ पे 1144 आवर्स का मिल जाता है और वीडियो प्लेबैक टाइम करीब 19.12 आवर्स का मिल जाएगा। और अगर आपके पास 65 वेट या तो फिर 80 वेट का पीडी चार्जर है तो आप इससे भी इस टैबलेट को चार्ज कर सकते हैं। साथ में रिवर्स चार्जिंग सपोर्ट भी मिल जाता है। अगर आपके फ़ोन की बैटरी ओवर हो गई है तो आप टैबलेट से फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं, यानी टैबलेट पावर बैंक का काम करेगा। किसी भी टैबलेट में यूआई काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Realme Pad X चलता है Realme UI 3.0 और पैड पे, जो बना है एंड्रॉइड 12 के ऊपर, जो लार्ज स्क्रीन के लिए ऑप्टिमाइज किया है। Realme Pad X के साथ कई सारी डिवाइसेस इंटरकनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि ईयरफोन और मोबाइल फ़ोन, और आप वॉच भी कनेक्ट कर सकते हैं। अगर टेबलेट और फ़ोन सेम ही वाईफाई नेटवर्क पे है तो फ़ोन को स्मूथली टेबलेट के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं, और ट्रांसमिशन स्पीड भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। बाकी दूसरे कई सारे फंक्शंस भी मिल जाएंगे, जैसे कि split screen, floating windows, smart side bar और भी कई सारे फीचर्स मिल जाते हैं। एक्सेसरीज देखें तो Realme magnetic stylus मिल जाती है, जैसे कि मैंने पहले बताया था, जो ड्राइंग, राइटिंग और लर्निंग में यूज़ कर सकते हैं, जो वायरलेसली चार्ज कर सकते हैं। और इस स्टाइलस में 4096 लेवल प्रेशर सेंसिटिविटी मिल जाती है, like real pen touch experience मिल जाएगा। आप यहाँ पे एप्पल पेंसिल के साथ कंपैरिजन देख सकते हैं, थोड़ा बहुत लेटेंसी इश्यू देखने को मिल जाता है बाय ड्राइंग ए लाइन। बाकी Realme Pad X का स्मार्ट कीबोर्ड भी मिल जाएगा। Realme Pad X की प्राइस की बात करें तो बेस वेरिएंट की प्राइस इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो करीब 15,000 से शुरू होती है, तो इंडिया में शायद 17 या 18,000 में आ सकता है ये। कंक्लूजन पे आए तो 15,000 की प्राइस सेगमेंट में फीचर लोडेड टैबलेट मिल जाता है। हाँ, डिस्प्ले में हाई रिफ्रेश रेट नहीं मिलती है, लेकिन डिस्प्ले अच्छी है, साथ में ह्यूज बैटरी मिल जाती है, 4 स्पीकर्स मिल जाते हैं, स्मार्ट इंटरकनेक्शन सपोर्ट मिल जाता है और साथ में ये लाइट वेट भी है। तो इस प्राइस रेंज में आप इस टेबलेट को कंसीडर कर सकते हैं और इंडिया में जल्दी ही लॉन्च होने वाला है। जैसे ही कंफर्म होता है हमारी चैनल में आपको अपडेट मिल जाएगा, सो स्टे कनेक्टेड। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं Realme Pad X के बारे में, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा और कौन सी प्राइस में इंडिया में आना चाहिए, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए और हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling.